हेलो दोस्तों कैसे हूँ आपसे वेल्कम आक टु जोव यूस्टी में अप्रिकाश NIC यानि National Informatic Center में Scientist B, Scientific Officer and Technical Assistant ये पोस्ट में वैकेंसी रिलीस की गई है Online registration complete हो चुकी है तो बहुत सारे candidates का सवाल था कि category wise and post wise total कितने applications receive हुई है तो चलिए उसके बारे में इस वीडियो में हम बात करते हैं सबसे पहले बात करते हैं Scientist B की तो Scientist B के post के लिए General category से total 13,081 candidates ने अप्लाई किया हुआ है General category EWS यानि कि EWS category से 1,002 candidates ने अप्लाई किया है OBC category से 9,174 candidates ने अप्लाई किया है ST category से 9,688 candidates ने अप्लाई किया है and ST category से 3,263 candidates ने अप्लाई किया हुआ है यानि कि Scientist B के लिए total 36,218 applications receive हुई है और अगर यहाँ vacancy की बात करें तो Scientist B के post में 71 vacancies रिलीज की गई है अगले post की बात करें तो Scientific Officer या Scientific Engineer के post के लिए जनरल category से 13,042 candidates ने अप्लाई किया है EWS category से 1,069 candidates ने अप्लाई किया है OBC category से 9,523 candidates ने अप्लाई किया हुए ST category से 9,538 candidates ने अप्लाई किया है and ST category से 3,224 candidates ने अप्लाई किया हुए यानि कि Scientific Officer के post के लिए total 36,446 applications receive हुई है और अगर यहां vacancy की बात करें तो Scientific Officer के लिए 196 vacancy रिलीज की गई है अगली post की बात करें तो Scientific Technical Assistant के post के लिए General category से 13,503 candidates ने अप्लाई किया है EWS category से 1,179 candidates ने अप्लाई किया है OBC category से 10,731 candidates ने अप्लाई किया है ST category से 10,335 candidates ने अप्लाई किया है और अगर यहाँ वेकेंसी के बात करें, तो टेकनिकल एसिस्टेंट के पोस्ट के लिए 331 वेकेंसी रिलीज की गई है, तो यहाँ से आप समझ सकते हो कि यह competition कितना जादा रहने वाला है, तो आपको preparation बहुत अच्छे से करना हुआ, और तीनों ही जॉब है, यह बहुत ही बह तरीन है, permanent government job आपकी रहने वाली है, तो अच्छे से preparation करना, और साथ ही साथ आप comment करके जरूर बताना कि आपने किस post में apply किया हुआ है, thank you and all the best.